कराने के बाद भी अगर आपकी Salary आपको कोई ना दे तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं? जी हाँ, मैंने आपको बताया इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट जो लेबर कोर्ट या लेबर लॉ से संबंधित है और इसके साथ ही साथ payment and wages act, civil procedure code section 37, companies act 447, बहुत सारी तमाम सारी चीज़ें। ऐसा नहीं कि आप निहत्थे हैं, आपके पास करने के लिए काफ़ी कुछ है। क्या कर सकते हैं, क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे। नमस्कार, आप सभी ने शुरुआत की अशोक पांडे के साथ Legal Advice में, और इस चैनल के माध्यम से लगातार जो कानूनी मामले हैं, कानून की जो जानकारी है वो हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। किसी परेशानी जो कि लीगल संबंधित है, कानूनी संबंधित है, अगर आप मुझे डायरेक्टली बात करना चाहें, इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से आपकी और मेरी हो जाएगी बात। चलिए बात करते हैं इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट की। अगर कोई आपसे काम करवाए और एक महीने, दो महीने, तीन महीने आप काम करें, आपका पैसा आपको ना दे, आपके वेजेस जो हैं वो आपको अगर ना दे, तो उसके लिए क्या किया जा सकता है। आपको ध्यान रखने वाली बात है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट की धारा 33, जहां पर आप इंडस्ट्रियल कोर्ट में, जिसे हम लेबर कोर्ट भी कहते हैं, लेबर कमिश्नर के पास में आप, अ, जो कंप्लेन एप्लीकेशन है वो फाइल कर सकते हैं। दूसरा जो प्रोविजन है, अ, payment and wages act section 4 में भी आप उसकी शिकायत कर सकते हैं। क्या प्रावधान है? जो प्रावधान है, सबसे पहले हम industrial dispute act section 33 C की बात करेंगे, जहां पर मान लीजिए आपकी जो Salary है या वेजेस है या बोनस है या एरियर्स है या और भी कोई ड्यूज अगर है, उसका 1 लाख रुपए बनता है फॉर एग्जाम्पल, तो आप उसका 3 गुना क्लेम कर सकेंगे। जी हाँ, और अगर आपकी जो अर्निंग है वो 18,000 या 45,000 से कम की है तो आप इस प्रोविजन का इस्तेमाल कर सकेंगे। दूसरी बात, अगर जो company है, अगर company के खिलाफ में शिकायत करनी है, company ने आपके साथ में फ्रॉड किया है, धोखाधड़ी की है और आपसे काम लेने के बाद आपके वेजेस जो हैं वो आपको नहीं देते, तो 2013 में जो अमेंडेड company लॉज है उसकी सेक्शन 447 को आपको ध्यान में रखना है। जी हाँ, इस कानूनी प्रावधान 447 कंपनीज एक्ट 2013 में ये प्रिस्क्राइब किया गया है कि 3 टाइम्स ऑफ अमाउंट तो देना ही है as an compensable amount, but उसके साथ ही साथ 6 महीने से लेकर के 10 साल तक की सजा भी हो सकेगी जो भी company ऐसा फ्रॉड अपने एम्प्लॉयज़ के साथ में करेगी। हमेशा Employer ही बड़ा नहीं होता, आपके भी कानूनी अधिकार हैं, इस वजह से आपको सजगता के साथ में समझने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी 45,000 से ऊपर की अगर इनकम है या अर्निंग है तो आप क्या करेंगे उसके लिए? फिर आपको अगर आप मैनेजर पोस्ट में हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट में हैं, वहाँ पर अगर आपके साथ company या कोई ऑर्गेनाइजेशन आपके साथ ऐसा करता है कि आपकी जो, अ, वेजेस हैं, सैलरीज हैं, वो अगर आपको नहीं पे कर रहा है, तो सिविल प्रोसीजर कोड सेक्शन 37 काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जहां पर आप समरी सूट फाइल करेंगे और जो भी आपके पेमेंट ऑफ वेजेस या एरियर्स है या ड्यूज़ है, जो भी आपका पेमेंट है, उस पेमेंट को रिकवर करने के लिए आप प्रोसीजर प्रिस्क्राइब जो सेक्शन 37 समरी सूट में दिया हुआ है उसके अंतर्गत करेंगे। तो तीनों का अलग-अलग कैटेगरी है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपके लिए बेटर ये रहेगा कि आप जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट की सेक्शन 33 सी है उसके अंतर्गत आप शिकायत करें, पेमेंट वेजेस सेक्शन फोर के अंतर्गत शिकायत करें, क्योंकि इसका जो टाइम लिमिटेशन है ना वो कम है, तीन महीने के अंदर आपकी एप्लीकेशन डिसाइड हो जाती है, तो इस वजह से ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। और मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि आप एक लीगल नोटिस भेजें, लीगल नोटिस में ही आपका पैसा रिकवर हो जाता है, नहीं भी हुआ तो आप अपने मामले का जो मीडिएशन है, मीडिएट करने की कोशिश करें, काउंसिलिएशन में जाने दें आपके मामले को, तो जिससे आपका जो निराकरण है वो फटाफट हो जाए और आपके कानूनी खर्चे भी ना आए। ऐसा मेरा आपको सजेशन रहता है। तो आप ध्यान रखिए, industrial dispute act section thirty three C, payment and wages act section four, इसके साथ में अगर सिविल प्रोसीजर कोड पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा पर मंथ की आपकी नौकरी है तो वहाँ पर आप जो करेंगे वो सिविल प्रोसीजर कोड में समरी सूट फाइल करेंगे, जो कि होगा धारा 37 सेक्शन 37 के अंतर्गत। और अगर कोई company आपके साथ में चीटिंग या फ्रॉड करती है, फ्रॉडुलेंट इंटेंशन है अगर उस company का, तो उसके अगेंस्ट में डिसऑनेस्ट बिहेवियर के लिए आप जो शिकायत करेंगे वो 447 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 में करेंगे, जहां पर 6 महीने से 10 साल तक की सजा भी प्रिस्क्राइब की गई है और साथ ही साथ आप थ्री टाइम्स कंपनसेशन क्लेम कर सकेंगे जो भी आपके एरियर्स, Salary, ड्यूज बनते हैं। जानकारी पसंद आई हो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। आप कमेंट कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में भी, और डायरेक्टली अगर मुझसे बात करना चाहें इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है जहां से डायरेक्टली आपकी और मेरी हो जाएगी बात। आप सभी को जानकारी पसंद आती है, सब्सक्राइब करने के साथ हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें, इसी कामना के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। आप सभी ने जो कीमती महत्वपूर्ण समय आपका मुझे दिया, इसके लिए आपका बहुत धन्यवाद।